डरपोक पत्थर की कहानी बहुत पहले की बात है एक शिल्पकार मूर्ती बनाने के लिए जंगल में पत्थर ढूनने गया वहाँ उसको एक बहुत ही अच्छा पत्थर मिल गया जिसको देखकर वो बहुत खुश हुआ और कहा यह मूर्ती बनाने के लिए बहुत ही सही है जब वो आ रहा था तो उसको एक और पत्थर मिला उसने उस पत्थर को भी अपने साथ ले लिया घर जाकर उसने पत्थर को उठा कर अपने ओजारों से उस पर कारीगरी करनी शुरू कर दिया ओजारों की चोड़ जब पत्थर पर हुई तो वो पत्थर बोलने लगा कि मुझको छोड़ दो इससे मुझे बहुत दर्द हो रहा है अगर तुम मुझे पर चोड़ करोगे तो मैं बिखर कर अलग हो जाओंगा तुम किसी और पत्थर पर मूर्ती बना लो पत्थर की बात सुनकर शिल्पकार को दया आ गई उसने पत्थर को छोड़ दिया और दूसरे पत्थर को लेकर मूर्ती बनाने लगा वो पत्थर कुछ नहीं बोला कुछ समय में शिल्पकार ने उस पत्थर से बहुत अच्छी भगवान की मूर्ती बना दी गाओ के लोग मूर्ती बनने के बाद उसको लेने आए उनने सोचा कि हमें नारियल फोरने के लिए एक और पत्थर की जरूरत होगी उन्होंने वहां रखे पहले पत्थर को भी अपने साथ ले लिया मूर्ती को ले जाकर उन्होंने मंदिर में सजा दिया और उसके सामने उसी पत्थर को रख दिया अब जब भी कोई व्यक्ती मंदिर में दर्शन करने आता तो मूर्ती को फूलों से पूजा करता दूद से स्नान कराता और उस पत्थर पर नारियल फोर्ता था जब लोग उस पत्थर पर नारियल फोर्ते तो बहुत परेशान होता उसको दर्ध होता और वो चिलाता लेकिन कोई उसकी सुनने वाला नहीं था उस पत्थर ने मूर्ती बने पत्थर से बात करी और कहा कि तुम तो बड़े मजे से हो लोग तो तुम्हारी पूजा करते हैं तुमको दूद से स्नान कराते हैं और लड़ूओं का प्रसाद चड़ाते हैं लेकिन मेरी तो किस्मत ही खराब है मुझ पर लोग नारियल फोर कर जाते हैं। इस पर मूर्ती बने पत्थर ने कहा कि जब शिल्पकार तुम पर कारिगरी कर रहा था यदि तुम उस समय उसको नहीं रोकते तो आज मेरी जगह तुम होते। लेकिन तुमने आसान रास्ता पानी गिरता और अब लोग मूर्ती को प्रसाद का भोग लगा कर उस पत्थर पर रखने लगे। सीख, हमें कभी भी कठिन परिस्थितियों से घबराना नहीं चाहिए।